बिहार की rupauli vidhan sabha seat का उपचुनाव दिलचस्प होता जा रहा है। लोजपा के बागी नेता Shankar सिंह के नामांकन के बाद मुकाबला त्रिकोणीय हो गया है। नीतीश कुमार और Bima Bharti दोनों के लिए ये प्रतिष्ठा का उपचुनाव बन गया है। जदयू के कलाधर मंडल और राजद की Bima Bharti ने जीत के लिए अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है। नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। rupauli विधानसभा उपचुनाव पर पूरे बिहार की नजर टिकी हुई है। यहां राजद के साथ जदयू की प्रतिष्ठा भी दांव पर है। rupauli विधानसभा क्षेत्र का चुनावी इतिहास भी लोगों की दिलचस्पी को और बढ़ा चुका है। rupauli में कांग्रेस को 1985 में अंतिम जीत मिली थी और भाजपा का अब तक यहां पर खाता नहीं खुला है। rupauli सीट पर पहली जीत उन्नीस सौ बावन में सोशलिस्ट पार्टी को मिली थी। अब तक के चुनावी इतिहास में ये सीपीआई को दो बार तो जदयू को लगातार तीन बार जीत यहां से मिल चुकी है। ऐसे में यहां के राजनीतिक मिजाज को पढ़ पाना सभी के लिए कठिन रहा है। rupauli vidhan sabha seat का पहला चुनाव परिणाम भी पूरी तरह चौंकाने वाला रहा था। उस समय भी ये सीट काफी चर्चा में रहा था। उन्नीस सौ बावन में अस्तित्व में आई इस सीट पर हुए प्रथम चुनाव में जब सोशलिस्ट पार्टी के मोहित लाल पंडित विजयी हुए तो कांग्रेस के दिग्गजों के माथे पर भी बल पड़ गया था। बाद के दो चुनाव में कांग्रेस जरूर विजयी रही। उन्नीस सौ सड़सठ में फिर यहां का परिणाम लोगों का ध्यान खींचने वाला रहा और यहां से सीपीआई के छविनाथ शर्मा विजयी रहे। 1977 में यहां जनता पार्टी को जीत मिली। दो बार यहां निर्दलीय प्रत्याशी को भी जीत मिली है। 1990 में सरयू मंडल निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव जीते और बाद में सीपीआई में शामिल हो गए थे। rupauli उपचुनाव में जदयू के कलाधर मंडल, राजद की Bima Bharti और लोजपा के बागी और निर्दलीय प्रत्याशी Shankar सिंह के बीच त्रिकोणात्मक संघर्ष की स्थिति बन रही है। Bima Bharti 2010 से जदयू के टिकट पर चुनाव जीतती रही थी। लोकसभा चुनाव के ऐन मौके पर Bima Bharti जदयू का दामन छोड़ राजद में शामिल हुई और लोकसभा में राजद की प्रत्याशी बनी। उक्त चुनाव में उन्हें कड़ी शिकस्त मिली और अब विधानसभा उपचुनाव में भाग्य आजमा रही है। इधर जदयू ने कलाधर मंडल को मैदान में उतारा, हर हाल में जीत के लिए अपनी जतन शुरू कर दी है। लोजपा के बागी Shankar सिंह निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में मैदान मारने के लिए एड़ी चोटी एक किए हुए हैं। आपको बता दें कि लोजपा रामविलास के पूर्व विधायक Shankar सिंह ने 15 जून को पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। Pappu Yadav से इंस्पायर होकर वो भी निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। उन्हें Pappu Yadav के समर्थन का पूरा भरोसा था। पूर्व विधायक की पत्नी प्रतिमा सिंह ने स्पष्ट रूप से Pappu Yadav के चुनावी रणनीति से प्रभावित होकर चुनाव लड़ने का इरादा जताया था। प्रतिमा सिंह rupauli क्षेत्र से ही जिला परिषद की सदस्य हैं और पूर्व चेयरमैन हैं।
पूर्णिया में Shankar सिंह और प्रतिमा सिंह ने प्रेस वार्ता भी किया था और आगामी rupauli विधानसभा उपचुनाव में अपनी दावेदारी पेश कर दी थी। Shankar सिंह ने लोजपा रामविलास से इस्तीफा देते हुए निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया था। गौरतलब है कि 2020 के विधानसभा चुनाव में Shankar सिंह ने लोजपा रामविलास प्रत्याशी के तौर पर उम्मीदवारी पेश की थी और जदयू की Bima Bharti से हार का सामना करना पड़ा था। इससे पूर्व 2005 में Shankar सिंह ने rupauli विधानसभा से Bima Bharti को हराकर चुनाव जीता था। Shankar सिंह शुरुआत से ही लोजपा के सदस्य रहे हैं। उपचुनाव में rupauli सीट पर एनडीए ने जदयू से कलाधर मंडल को टिकट दिया, जिसके बाद Shankar सिंह अब निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनावी मैदान में होंगे। Shankar सिंह ने कहा है कि जनता का चुनाव उनके कहने पर ही लड़ रहा हूं। 25 सालों से क्षेत्र की जनता की सेवा की है, इस बार जनता के कहने पर ही चुनाव लड़ रहे हैं। जिला पार्षद और Shankar सिंह की पत्नी प्रतिमा सिंह ने कहा है कि क्षेत्र की जनता और पति Shankar सिंह के नेतृत्व में वो साल 2011 से ही चुनाव लड़ रही हैं। अब तक जितना पंचायती चुनाव हो या फिर निगम का चुनाव हो, सभी में जीत मिली है। इस बार भी आशा करते हैं कि जनता Shankar सिंह को उनकी सेवा का मौका देगी। इसके साथ ही प्रतिमा सिंह ने बीते लोकसभा चुनाव में Pappu Yadav के चुनावी रणनीति की तारीफ करते हुए कहा है कि Pappu Yadav के मेहनत से हौसला मिला है। जब जनता ने निर्दलीय Pappu Yadav को चुना है तो निर्दलीय हवा ही है और निर्दलीय ही चुनाव लड़ेंगे। Pappu Yadav से समर्थन की बात पर प्रतिमा सिंह ने कहा कि उनसे बात होती रहती है, अगर उनका समर्थन मिले तो वो आला कमान है, जिधर जाएंगे जीत होगी। बता दें कि लोकसभा चुनाव से पहले आरजेडी की प्रत्याशी Bima Bharti ने rupauli के विधायक पद से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद ये सीट खाली हो गई थी। Bima Bharti Pappu Yadav के सामने कहीं भी नहीं टिकी और उनकी जमानत जब्त हो गई। ऐसे में rupauli में 10 जुलाई को होने वाले उपचुनाव में Pappu Yadav फैक्टर हो सकते हैं, क्योंकि Bima Bharti Pappu Yadav से मुलाकात करने गई थी और Bima Bharti से उन्हें आशीर्वाद मिलेगा नहीं मिलेगा ये बातें अभी Pappu Yadav ने स्पष्ट नहीं की है, लेकिन उम्मीद यही जताई जा रही है कि Bima Bharti का समर्थन कर सकते हैं Pappu Yadav. हालांकि Shankar सिंह का भी समर्थन Pappu Yadav कर सकते हैं, क्योंकि वो भी निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। आपको क्या लगता है ये सब हमें कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताएं और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।